Hello friends, Bright E-Learning के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। जी हाँ फ्रेंड्स, आज हम देखेंगे कि आप Firm, Business या पार्टनरशिप Firm, कंपनी, इनके pan card kaise bana सकते हो ऑनलाइन। तो इसके लिए सबसे पहले चलते हैं गूगल में, और गूगल में यहाँ सबसे पहले लिखेंगे N S D L new pan card. ये लिखने के बाद ऑनलाइन पैन एप्लीकेशन एन एस डी एल पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ अप्लाई ऑनलाइन और एक आता है कंटिन्यू विथ एप्लीकेशन। अगर मान लो आप pan card बना रहे हो, बीच में अगर मान लो लॉग आउट हो जाए तो आप यहाँ से अगेन लॉगिन करके आगे की प्रोसेस कर सकते हो, जिसमें token number, email ID, date of birth और कैप्चा कोड लिख के लॉगिन करना है। अपने केस में यहाँ अप्लाई ऑनलाइन पे क्लिक करेंगे, जिसमें फर्स्ट आता है new pan card Indian citizen, new pan card foreign citizen और करेक्शन। तो अपने को करना है new pan card Indian citizen वाले पे क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे कैटेगरी सेलेक्ट करना है। कैटेगरी में काफ़ी ऑप्शन दे रखा है, जिसमें individual, associates of person, body of individual, trust, limited liability, partnership firm, firm. तो हमारे केस में यहाँ फर्म है तो हम यहाँ फर्म सेलेक्ट कर लेंगे। टाइटल यहाँ पे एम एस आ गया, मैसर्स, और इसके बाद यहाँ पे जो फर्स्ट नेम और मिडिल नेम है ऑलरेडी हाइड हो गया। लास्ट नेम में यहाँ पे फर्म का नेम लिखेंगे, तो हम यहाँ पे लिखते हैं फर्म का नेम। फर्म का नेम लिखने के बाद यहाँ date of birth oblique incorporation आ रहा है, तो आपको डेट ऑफ बर्थ नहीं लिखनी, यहाँ डेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन लिखना है। जिस दिन आपने फर्म स्टार्ट की वो डेट आपको यहाँ पे लिखनी है, तो हम यहाँ पे डेट फिल करते हैं। इसके बाद मेल आईडी लिखना है। यहाँ पे जो आप मेल आईडी देना चाहते हो वो मेल आईडी आपको यहाँ पे लिखना है। मोबाइल नंबर लिखना है। मेल आईडी और मोबाइल नंबर लिखने के बाद डिक्लेरेशन पे टिक करना है और यहाँ पे कैप्चा कोड लिख के सबमिट वाले टैब पे क्लिक करते हैं। सबमिट वाले टैब पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो टोकन नंबर है वो यहाँ पे हमारा जनरेट हो गया और मेल पे हमारा मैसेज भी आ गया। तीस दिन के अंदर अंदर हमारे को प्रोसेस कंप्लीट करना है। कंटिन्यू वाले टैब पे क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पे whether physical pan card is required है, अगर यस करेंगे तो फ़ी लगेगी वन जीरो सेवन और अगर नो करेंगे तो फी लगेगी सेवेंटी टू रुपीज़। तो हम यहाँ पे क्या है फिजिकल pan card रिक्वायर्ड है इसलिए यस कर देते हैं, तो वन जीरो सेवन हमारे क्या है फीस लगेगी। इसके बाद आधार नंबर में कुछ नहीं आएगा, टाइटल में यहाँ पे नेम आ गया और लास्ट नेम यहाँ पे जो लिखे थे वो आ गया, डेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन आ गई। इसके बाद फादर्स नेम, मदर्स नेम कुछ नहीं आएगा, ब्लैंक छोड़ना है। इसके बाद आपको नेक्स्ट वाले टैब पे क्लिक करना है।
नेक्स्ट वाले टैब पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे सोर्सेज ऑफ इनकम में काफ़ी दे रखा है, जिसमें income from business and profession लेंगे हम। आप जो भी इनकम हो वो सेलेक्ट कर सकते हो। और यहाँ पे काफ़ी हेड दे रखे हैं इनकम के, इसमें से हम यहाँ पे अदर ले लेते हैं क्योंकि इसमें से कोई भी कैटेगरी हमारी नहीं है तो हम अदर सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद एड्रेस में यहाँ पे रेजिडेंस एड्रेस और ऑफिस एड्रेस आ रहा है, तो आपको यहाँ पे ऑफिस एड्रेस लिखना है क्योंकि रेजिडेंस एड्रेस पे क्लिक भी नहीं होगा, तो आपको ऑफिस एड्रेस यहाँ पे फिल करना है। पहले नेम ऑफ ऑफिस आ गया, इसके बाद जो एड्रेस है step by step complete process में आपको यहाँ पे एड्रेस फिल करना है। एड्रेस लिखते टाइम उसके बाद आपको सिटी टाउन यहाँ पे सेलेक्ट करना है, कंट्री सेलेक्ट करनी है, इसके बाद स्टेट सेलेक्ट करना है और पिन कोड नंबर यहाँ पे फिल करने हैं। इसके बाद टेलीफोन नंबर में कंट्री कोड यहाँ पे नाइन वन जो इंडिया कंट्री कोड है वो सेलेक्ट करेंगे और नेक्स्ट वाले टैब पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट यहाँ पे एओ कोड आता है, जो एरिया कोड होता है वो यहाँ पे आपको केयरफुली फिल करना है। तो हम यहाँ एरिया कोड सेलेक्ट करेंगे। इसके लिए हम यहाँ पे पहले इंडियन सिटीजन पे क्लिक कर देंगे, तो यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। तो हम पहले क्लिक करते हैं इंडियन सिटीजन, इसके बाद स्टेट यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। स्टेट सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे सिटी सेलेक्ट करेंगे और फेथ पे क्लिक कर देंगे। यहाँ पे काफ़ी सारा एओ कोड दे रखा है, इसमें से आपका जो भी ए कोड है वो आपको सेलेक्ट करना है और नेक्स्ट वाले टैब पे क्लिक करना है। नेक्स्ट वाले टैब पे क्लिक करने के बाद यहाँ document submit as proof of identification, जो आपको प्रूफ देना है वो देना है, जिसमें प्रूफ ऑफ आइडेंटिफिकेशन, एड्रेस और डेट ऑफ बर्थ। तो यहाँ पे प्रूफ ऑफ आइडेंटिफिकेशन में हम यहाँ सेलेक्ट कर लेंगे certificate of registration issued by register of firm. तो हम यहाँ पे एमएसएमई का रजिस्ट्रेशन या मान लो जो भी आपके पास रजिस्ट्रेशन है वो रजिस्ट्रेशन आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। इसके बाद डिक्लेरेशन सेलेक्ट करना है। डिक्लेरेशन में यहाँ पे जो ओनर है उनका नाम लिखेंगे। इसके बाद अथोराइज सिग्नेटरी है या पार्टनर है, तो हमारे केस में अथोराइज सिग्नेटरी है। अगर पार्टनरशिप फर्म होगा तो पार्टनर सेलेक्ट करना है, प्लेस लिखना है और इसके बाद सबमिट पे क्लिक करना है। सबमिट पे क्लिक करने के बाद यहाँ आधार नंबर नहीं आएगा क्योंकि ये फर्म का pan card है। अगर इंडिविजुअल होता तो आधार नंबर आता है। केयरफुली एक बार कंप्लीट फॉर्म जो फिल किया है उसको यहाँ पे आपको चेक करना है क्योंकि इसके बाद कोई करेक्शन नहीं हो पाएगा। जो, जो भी डिटेल है वो आपको केयरफुली यहाँ पे देखना है।
इसके बाद प्रोसीड पे क्लिक कर देंगे। प्रोसीड पे क्लिक करने के बाद यहाँ पेमेंट के तीन माध्यम है। पहला आता है डिमांड ड्राफ्ट, फिर आता है online payment through Paytm, online payment through bill desk. तो यहाँ जो डिमांड ड्राफ्ट का ऑप्शन वो काफ़ी ओल्ड हो चुका है, तो हम यहाँ पे ऑनलाइन वाला लेंगे। इसके बाद 107 का जो पेमेंट है एक सौ सात रुपये, ये यहाँ पे पे करने हैं। प्रोसीड टू पेमेंट पे क्लिक करना है। यहाँ पे फीस आ गई एक सौ सात रुपये। पेमेंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। पेमेंट करने के लिए यहाँ पे काफ़ी माध्यम है, जिसमें आप पेटीएम से, स्कैन बार कोड से भी कर सकते हो, या यूपीआई से भी कर सकते हो, या नेट बैंकिंग से भी कर सकते हो। तो काफ़ी ऑप्शन आपको यहाँ पे दिए हुए हैं पेमेंट के। जिस माध्यम से आप पेमेंट करना चाहो वो माध्यम आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है और पेमेंट का जो प्रोसेस है वो यहाँ पे कंप्लीट करना है। तो हम यहाँ पे जो पेमेंट का प्रोसेस है वो करते हैं नेट बैंकिंग से। तो हम यहाँ सेलेक्ट करेंगे सबसे पहले नेट बैंकिंग। तो देखते हैं यहाँ पे नेट बैंकिंग हम सेलेक्ट करते हैं। यूपीआई में यहाँ पे हमारी यूपीआई आईडी नहीं है तो हम यहाँ पे नेट बैंकिंग सेलेक्ट कर लेंगे। नेट बैंकिंग यहाँ पे ऑल व्यू ऑल बैंक पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हमारा जो बैंक है पीएनबी, हम यहाँ पे पीएनबी बैंक सेलेक्ट करेंगे और पे नाउ पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद जो भी पेमेंट का प्रोसेस है, लॉगिन आईडी, पासवर्ड वगैरह फिल करके और जो प्रोसेस है वो कंप्लीट प्रोसेस यहाँ पे करेंगे और देखते हैं कि जैसे ही कंप्लीट प्रोसेस हो जाएगा तो प्रोसेस के बाद में आपको क्या करना है, आगे की क्या प्रोसेस है। तो बने रहिए वीडियो में और चलते हैं आगे। पेमेंट का प्रोसेस जो है वो चल रहा है, देखते हैं जैसे ही कम्प्लीटली पेमेंट का प्रोसेस होता है आगे की प्रोसेस करते हैं। तो हमारा यहाँ पे जो पेमेंट का प्रोसेस है वो कंप्लीट होने वाला है। पेमेंट का प्रोसेस कंप्लीट हो गया। यहाँ पे सक्सेसफुली लिखा हुआ गया है, ट्रांजैक्शन रेफरेंस नंबर, डेट आ गई और ये पेमेंट एक सौ सात रुपये चाहे वो हो गई। इसके बाद आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है और जनरेट एंड प्रिंट पे क्लिक करना है। जनरेट एंड प्रिंट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे एक पीडीएफ जनरेट हुई है जिसमें कुछ पासवर्ड मांग रहा है। तो इसमें पासवर्ड, डेट ऑफ बर्थ या डेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन जो है वो आपको यहाँ पे फिल करनी है। तो हमारे केस में यहाँ फर्म है तो डेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन हम यहाँ पे फिल करेंगे और फिल आपको D D M M Y Y Y Y के फॉर्मेट में करना है, तभी ओपन होगा, अदरवाइज ओपन नहीं होगा। इसके बाद यहाँ पे एक एड्रेस दे रखा है, इस एड्रेस पे आपको ये फॉर्म और जो डॉक्यूमेंट्स है वो भेजने हैं। तो बेंगल पुणे का यहाँ पे एड्रेस दे रखा है, तो आपको ये फॉर्म सील और सिग्नेचर करवाना है। फिल तो किया हुआ है, तीन जगह यहाँ पे सिग्नेचर करने हैं जो ओनर है उनके, और इसके साथ में जो डॉक्यूमेंट्स है हमने एमएसएमई का लगाया था तो एमएसएमई यहाँ पे और pan card और आधार कार्ड प्रोपराइटर के वो यहाँ पे अटैच करके जो एड्रेस दे रखा है उस पर भेजना है। तो इस प्रकार से आप किसी पार्टनरशिप फर्म, फर्म या कंपनी का pan card बना सकते हो। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you for watching. Bye bye.